अस्सलाम वालेकुम। हम study online की की तरफ से आप लोग की तरफ ऑनलाइन हैं और हम H and adult health nursing के कुछ डिजीज पढ़ रहे थे, कुछ डिसऑर्डर्स पढ़ रहे थे, लाइक गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट के डिसऑर्डर्स, ठीक है। और गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट का जो सब, सबसे पहला पार्ट है वो हमारे साथ ओरल क्यूविटी आता है, तो उसके डिसऑर्डर्स हमने पढ़े थे, like stomatitis, like salivary gland disorders, जो कि क्या आते हैं हमारे साथ गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट के पार्ट थे, हमने उसके क्या उसके डिसऑर्डर्स पढ़े थे। अब हम आगे जाएंगे और आगे हमारे साथ आता है एसोफेगस, और एसोफेजियल जो भी डिसऑर्डर्स हमारे साथ एसोफेगस में अकर होते हैं हम उनको क्या करेंगे, डिटेल के साथ पढ़ेंगे। सो, उनमें से एक डिसऑर्डर हमारे साथ है hiatal hernia. Hiatal hernia में आगे जाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे study online चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें ताकि हमारे नए नए अपडेट्स आपको वक्त ब वक्त आते रहे और आप लोगों के नॉलेज में क्या होता रहे, इजाफा होता रहे, ठीक है। अच्छा जी, ये जो हर्निया तो आप लोग शायद ही जानते होंगे क्योंकि हर्निया बहुत ही हमारे साथ एक कॉमन आजकल एक डिसऑर्डर है, ठीक है, जो ए, हमारे साथ इंग्वाइनल और जो ये इंग्वाइनल हर्नियास जो होते हैं कॉमन सर्जिकल प्रोसीजर्स है जो कि हॉस्पिटल्स में होते रहते हैं, ठीक है। कॉमनली ये लोगों में अकर होते हैं और इनकी सर्जिकल प्रोसीजर्स होते रहते हैं। लेकिन hiatal hernia हमारे साथ कौन सी हर्निया है? सो हर्निया को हम कुछ यूं डिफाइन करते हैं कि हमारे साथ जब कोई भी आर्गन अपनी नॉर्मल फिजियोलॉजी से हमारे साथ हट कर आ जाए, उनकी प्रोजेक्शन हो जाए, तो हम उसको क्या कहते हैं, हम उसको हर्निया कहते हैं। और इसी तरह हमारे साथ ये जो हर्निया है ये हमारे साथ hiatal hernia है। सो हायटल हमारे साथ असल में वो स्पेस है जिसमें हमारे साथ एसोफेगस थोरासिक कैविटी से एब्डोमिनल कैविटी में एंटर होता है थ्रू डायफ्राम, हम उस स्पेस को क्या कहते हैं, हाइटस कहते हैं। और उनकी थ्रू जब हमारे साथ स्टमक की किसी पार्ट की प्रोजेक्शन होती है इन दी थोरासिक कैविटी, तो हम उसको क्या कहते हैं, hiatal hernia कहते हैं। सो, असल में हमारे साथ hiatal hernia एक ऐसी प्रोजेक्शन है of the upper part of the stomach जो कि हमारे साथ एब्डोमिनल कैविटी से कोई भी upper part of the stomach ऊपर आ जाती है इनटू दी थोरासिक कैविटी। हम इस हर्निया को या इस प्रोजेक्शन को हम क्या कहते हैं, hiatal hernia कहते हैं। आगे जाते हैं, hiatal hernia को हम कुछ यूं डिफाइन करते हैं कि hiatal hernia occurs when the upper part of the stomach pushes through an opening in the diaphragm and up into the chest. हमारे साथ जब कोई भी upper part of the stomach हमारे साथ पुशेस थ्रू हो जाती है into the through diaphragm into the chest cavity, तो हम इसको क्या कहते हैं, hiatal hernia कहते हैं। uh, ये आप देख सकते हैं इधर, ये जो मैं माउस का ये जो माउस जो हिला रहा हूं इधर हमारे साथ क्या है, ये हमारे साथ हाइटस स्पेस है, ठीक है। और इसके थ्रू हमारे साथ ये स्टमक का कुछ पार्ट क्या हुआ है, उनकी प्रोजेक्शन हुई है, और हम इस हर्निया को क्या कहते हैं, हम इसको hiatal hernia कहते हैं, ठीक है। और ये जो हमारे साथ ये जो आ, ये जो एरिया ये हमारे साथ क्या है, ये डायफ्राम है, ठीक है। सो ये डायफ्राम हमारे साथ थोरासिक कैविटी को एब्डोमिनल कैविटी से अलग करती है, ठीक है। और जब इस स्पेस में हमारे साथ कोई भी ये जो हाइटस स्पेस है इनमें से कोई भी upper part of the stomach ऊपर आ जाए इनटू the thoracic cavity, हम उसको क्या कहते हैं, hiatal hernia कहते हैं। ये हमारे साथ एसोफेगस हो गया। अच्छा जी, Hiatal hernia को हम कुछ यूँ भी डिफाइन करते हैं कि hiatus hernia और hiatal hernia is the protrusion or projection of the upper part of the stomach into the chest, uh, tear or weakness in the diaphragm. ये हमारे साथ या तो थ्रू अ टीयर आ जाती है ओपन या वीकनेस आ जाती है in the diaphragmic, diaphragmatic muscles. So उनकी थ्रू हमारे साथ जब ये वीक हो जाते हैं ये डायफ्रामिक मसल्स, तो इनके थ्रू हमारे साथ ये upper part of the stomach ऊपर आ जाता है। सो hiatal hernia हमारे साथ काज हो जाती है। अच्छा जी, पैथोफिजियोलॉजी इस डिजीज की हमारे साथ पैथोफिजियोलॉजी क्या है? So normally the oesophagus और फूड ट्यूब, हम एसोफेगस को फूड ट्यूब भी कहते हैं। एक हमारे साथ ट्रेकियल ट्यूब होती है, एक हमारे साथ एसोफेगियल ट्यूब होती है। सो ट्रेकियल ट्यूब जो हमारे साथ एयर की जो ट्यूब है और एसोफेजियल ट्यूब हमारे साथ क्या है, ये फूड की ट्यूब है। Passes down through the chest, crosses diaphragm, ठीक है, चेस्ट से ये होकर थ्रू डायफ्राम एब्डोमिनल कैविटी में जाती है या स्टमक में जाती है, and enters the abdomen through a hole in the diaphragm called the oesophageal hiatus. और जिस स्पेस के थ्रू ये हमारे साथ अंदर जाती है सो उस स्पेस को हम क्या कहते हैं, एसोफेजियल हायटस कहते हैं। जस्ट बिलो the diaphragm, जो कि हमारे साथ डायफ्राम के नीचे जो स्टमक है वो हमारे साथ क्या है, अवेलेबल है। The esophagus joins stomach, ठीक है, बिलो the diaphragm हमारे साथ ये एसोफेगस क्या करती है, स्टमक को ज्वाइन करती है। In individual with the hiatal hernias, the opening of the esophageal hiatus, hiatal opening is larger than normal, ठीक है। Hiatal hernias में जो लोग हमारे साथ मुतासिर होते हैं इस डिजीज के साथ, इस डिसऑर्डर के साथ, तो उनमें जो ये हायटस होता है, ये ओपनिंग जो होता है ये हमारे साथ लार्जर होता है than normal, and a portion of the upper upper stomach slips up. और जब इनकी साइज हमारे साथ नॉर्मल से लार्जर होती है तो स्पेस हमारे साथ ज्यादा होता है, और जब जब स्पेस ज्यादा होता है तो स्टमक को इजीली ये स्लिप होने की चांसेस हमारे साथ क्या होती है, इजीली अवेलेबल होती है कि वो इजीली आपके साथ क्या करे, प्रोजेक्शन हो जाए या प्रोट्रूजन हो जाए और हाइटस के थ्रू स्टमक का कोई भी अपर पार्ट हमारे साथ ऊपर आ जाए and enter into the chest, और ये आपके साथ चेस्ट में एंटर हो जाए, ठीक है। तो उस कंडीशन को फिर हम क्या कहते हैं, hiatal hernia कहते हैं। ये आप देख सकते हैं नॉर्मली आपके साथ क्या है, ये जो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर मसल्स है इधर इनकी क्लोजर हुई है थ्रू प्रॉपर, और हमारे साथ क्या है, ये जो हाइटस स्पेस है ये कम है, लेकिन जब आपके साथ ये hiatal hernia हुआ है तो वहां पर आपके साथ जो ये हाइटस स्पेस है ये आपके साथ बहुत ज्यादा है, नॉर्मल से भी लार्जर है। सो स्टमक को इजीली चांस मिल रहा है कि वो क्या करे, प्रोट्रूड करे और थोरासिक कैविटी में कुछ पार्ट उसका ऊपर आ जाए। सो hiatal hernia हमारे साथ इजीली काज हो जाता है, ठीक है। अच्छा जी, hiatal hernia के हमारे साथ टू टाइप्स हैं। इसको एक को हम क्या कहते हैं, स्लाइडिंग hiatal hernia, और एक को हम कहते हैं पैरा इसोफेजियल hiatal hernia, ठीक है। अब स्लाइडिंग hiatal hernia को हम किस तरह डिफाइन करते हैं? The sliding type as its name implies occurs when the junction between the stomach and esophagus slides up through the esophageal hiatus during moments of increased pressure in the abdominal cavity. जब आपके साथ आपकी एब्डोमिनल कैविटी में कोई प्रेशर बढ़ जाती है और उस प्रेशर की वजह से स्टमक पे प्रेशर आ जाता है और स्टमक पे प्रेशर आने के साथ आपका जो स्टमक का अपर पार्ट है वो आपके साथ स्लाइड कर जाता है into the thoracic cavity through the hiatus, तो हम उसको क्या कहते हैं, स्लाइडिंग hiatal hernia कहते हैं। When the pressure is relieved, और जब आपके साथ ये प्रेशर दोबारा कम हो जाता है, द स्टमक फॉल्स बैक, आपका स्टमक दोबारा जो अपर पार्ट है वो दोबारा एब्डोमिनल कैविटी में आ जाता है with gravity to its normal position. Approximately 90% of all hiatal hernias are the sliding types of. लेकिन जो ये स्लाइडिंग टाइप है इसमें आपके साथ जो हाइटस है उसका स्पेस दिन ब दिन बढ़ता जाता है, ठीक है। जब प्रेशर बढ़ता है तो स्टमक का पार्ट ऊपर आता है, फिर जब प्रेशर कम हो जाता है तो थ्रू ग्रेविटी वो नीचे आ जाता है। लेकिन ये दिन ब दिन अगर ये आपके साथ होता रहता है तो आपके साथ ये हाइटस बढ़ता रहता है और इजीली आपके साथ ये जो स्टमक का अपर पार्ट है ये फिर ऊपर आना शुरू हो जाता है। दूसरा जो हमारे साथ hiatal hernia का हम जिसको दो टाइप्स में हमने डिवाइड किए, तो दूसरा टाइप जो है उसको हम क्या कहते हैं, para oesophageal hiatal hernia. In para oesophageal hiatal hernia there is no sliding up and down, a portion of the stomach remains stuck into the chest. उसमें हमारे साथ क्या होता था कि आपके साथ स्लाइडिंग में वो स्लाइड करती थी, ऊपर भी जाती थी और नीचे भी आती थी। लेकिन जो पैरा इसोफेजियल है हमारे साथ नॉन स्लाइडिंग hiatal hernia है, इसमें जब आपके साथ एक दफा स्टमक का कोई पार्ट प्रोजेक्शन करे इनटू द चेस्ट कैविटी तो फिर वो दोबारा से नीचे नहीं आती, बल्कि आपने कोई सर्जिकल प्रोसीजर पर करना होगा to remove the part of the upper जो कि यहाँ के साथ क्या प्रोट्रूड हुआ है। These hernias remains remains in the chest at all times. This type is less common. और ये जो पार्ट आपके साथ प्रोट्रूड कर गया है ये आपके साथ चेस्ट कैविटी में ही रहता है और ये आपके साथ 10% केसेस जो होते हैं वो आपके साथ पैराइसोफेजियल hiatal hernia या नॉन स्लाइडिंग hiatal hernia के आते हैं। ये आप देख सकते हैं जो हमारे साथ स्लाइडिंग hiatal hernia था वो कुछ यू आपके साथ क्या स्टमक का पार्ट स्लाइड कर जाता है इनटू द चेस्ट कैविटी, लेकिन जो हमारे साथ पैरा इसोफेजियल hiatal hernia है उसमें आपके साथ पूरा का पूरा upper part of the stomach ऊपर आ जाता है और वो परमानेंटली इधर स्टक हो जाता है और फिर ये नीचे आपके साथ स्लाइड नहीं कर पाता, बल्कि इधर ही ये हमारे साथ रहता है। एक तीसरा टाइप भी है जिसको हम क्या कहते हैं, मिक्स्ड हर्निया। मिक्स्ड हर्निया में कुछ यूं होता है, कुछ पार्ट ऑफ द स्टमक जो होता है वो आपके साथ स्लाइड कर जाता है, लेकिन कुछ पार्ट आपके साथ चेस्ट कैविटी में ही रहता है परमानेंटली। सो हम उसको क्या कहते हैं, मिक्स्ड हर्निया कहते हैं। आ, ये आप देख सकते हैं आपके साथ एसोफेगस है, ये आपके साथ स्टमक है, ये आपके साथ डायफ्राम है और डायफ्राम के थ्रू आपके साथ स्टमक का कुछ पार्ट ऊपर आया है through the hiatus into the chest cavity और हम इस हर्निया को क्या कहते हैं, पैराइसोफेजियल hiatal hernia. ये आप देख सकते हैं, ये आपके साथ टाइप वन hiatal hernia है जिसको हम स्लाइडिंग hiatal hernia कहते हैं, जिसमें प्रोट्रूजन कुछ यू होती है जो इजीली हमारे साथ स्लाइड करता है through the hiatus into the abdominal cavity and into the chest cavity. ये आपके साथ टाइप टू hiatal hernia है जिसमें आपके साथ प्रोट्रूजन जो है वो आपके साथ परमानेंटली हो जाती है इनटू द चेस्ट कैविटी और फिर ये इजीली आपके साथ स्लाइड नहीं कर पाती नीचे, बल्कि इसके लिए आपने कोई सर्जिकल प्रोसीजर ही पर अपनाना होगा, ठीक है।
अच्छा जी, काजेस क्या हो सकते हैं? तो एज you know एक तो प्रेशर हो सकती है जो sliding hiatal hernia क्रॉस करती है, काज करती है कि आपके साथ अगर एब्डोमिनल कैविटी में किसी भी टाइप का प्रेशर बढ़ जाता है तो आपके साथ स्टमक का पार्ट इजीली वो प्रोट्रूड कर सकता है। हेवी लिफ्टिंग और बेंडिंग ओवर, आपने कोई चीज को क्या किया, बहुत हेवी चीज थी और उसको आपने क्या किया, लिफ्ट किया, तो आप hiatal hernia की से मुतासर हो सकते हैं। और बेंडिंग ओवर, आपने क्या किया, बेंड ओवर हो गए तो आप hiatal hernia के से मुतासर हो सकते हैं। फ्रिक्वेंट और हार्ड कपिंग, आप वूपिंग कफ या किसी ऐसी डिजीज के साथ आप जिसमें क्या करता हूं मशीन लाइक बर्स्ट जो आपका कफ होता है, सो उनसे भी आपके साथ क्या हो सकता है, hiatal hernia काज हो सकता है। हार्ड स्नीजिंग, इस तरह आपने स्नीज किया कि आप वो बहुत ज्यादा हार्ड था, बहुत फोर्सफुल था, तो आप के साथ उसके साथ भी आपके साथ hiatal hernia हो सकता है। प्रेगनेंसी एंड डिलीवरी, प्रेगनेंसी के साथ क्या होता है, एब्डोमिनल कैविटी में प्रेशर बढ़ जाता है और जब प्रेशर बढ़ जाता है तो स्टमक पर प्रेशर आता है और स्टमक का कोई भी पार्ट आपके साथ इजीली प्रोट्रूड कर सकता है। वॉमिटिंग के साथ आपके साथ प्रोट्रूजन हो सकती है। कॉन्स्टिपेशन के साथ भी प्रेशर बढ़ता है और आपके साथ स्टमक का कोई भी पार्ट, पार्ट क्या वो प्रोट्रूड कर सकता है। ओबेसिटी भी आपके साथ एक काज हो सकती है to easily protrude some part of the stomach into the chest cavity. Clinical manifestation हमारे साथ किस तरह आपको पता चलेगा कि एक पेशेंट में hiatal hernia हमारे साथ काज हुई है। So the patient with sliding hernia may have heartburn, regurgitation and dysphagia, but at least 50% are asymptomatic. जो sliding hernia है, ठीक है, उसमें आपके साथ heartburn, regurgitation, food का ऊपर आना into the oral cavity और dysphagia जो कि difficulty in eating है वो आपके साथ uh, इस तरह के symptoms होंगे पेशेंट्स में। लेकिन 50% के केसेस वो आपके साथ एसिम्टोमेटिक होते हैं, उनमें sliding hernia के जो पेशेंट होते हैं उनमें आपके साथ कोई भी सिम्टम अपीयर नहीं होती। The patient with paraesophageal hernia usually feels a sense of fullness after eating or may be asymptomatic. और जो आपके साथ नॉन स्लाइडिंग है या पैराइसोफेजियल हर्निया है उसमें आपके साथ क्या सिम्टम जो होते हैं वो आपके साथ या तो एसिम्टोमेटिक होते हैं या वो उनको ऐसा लगता है कि हमारा स्टमक हर टाइम फुल फुल रहता है, उनको एपेटाइट के शिकार होते हैं, उनको भूख इजीली नहीं लगती, या वो जब खा जाते हैं थोड़ा सा भी तो उनको अपना स्टमक फुल फुल लगता है। सो इस तरह के कुछ साइन symptoms आपको मिलेंगे इन दी hiatal hernia. अच्छा जी, आपको किस तरह डायग्नोस होगा, किस तरह आप डायग्नोस करोगे hiatal hernia को? सो हम क्या करते हैं, चेस्ट एक्सरे करते हैं और उससे हमें पता चल जाता है कि कौन सा पार्ट प्रोट्रूड हुआ है। बेरियम एक्सरे करते हैं जिसमें हम बेरियम सॉल्व करके फिर उसके एक्सरे करवा देते हैं और हमें पता चल जाता है कि कौन कौन सा पार्ट, वो बेरियम जो होता है वो हमारे साथ ऐसा स्टैंड होता है जो कि हमारे साथ एक्सरे उसको इजीली पिक करता है। सो हम बेरियम के थ्रू हमें पता चल जाता है कि कौन कौन सा पार्ट जो एनाटमी है वो हमें पता चल जाती है और हमें पता चल जाता है कि कौन सा पार्ट प्रोट्रूड हुआ है। अपर एंडोस्कोपी हम करते हैं और अपर एंडोस्कोपी के साथ हम, हमारे साथ हम इसको also known as esophago gastroduodenoscopy or EGD allows the doctor to examine the inside of the patient's esophagus, stomach and duodenum, uh, the first part of the small intestine, with an instrument called an endoscope.
हम एंडोस्कोप को नीचे ले जाते हैं और उसके थ्रू हम तीन चीजों का मुआयना करते हैं, एसोफेगस का, स्टमक और ड्यूडेनम का, और हम हमें इनकी एनाटॉमी का इजीली पता चल जाता है कि कौन कौन सा पार्ट प्रोट्रूड हुआ है। Treatment इसका कुछ यू है, medical treatment for hiatal hernia may include prescription strength antacids, antacids हम देते हैं ऐसे पेशेंट्स को, और पीपीआईज हम क्या करते हैं, वो जो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स हैं उनको हम क्या करते हैं, एडवाइस करते हैं कि वो ये लेते रहें ताकि आपके साथ जो एसिड्स है वो आपके साथ बहुत ज्यादा ना हो स्टमक में और जो बैलेंस हो वो आपके साथ मेंटेन रहे। और पीपीआईज हम देते हैं ताकि आपके साथ जो स्टमक के डिस्टर्बेंसेस हैं, जो एसिड की वजह से जो आपके साथ डिस्टर्बेंसेस आए हैं वो कम से कम हो, लाइक ओमेप्राजोल, एसोमेप्राजोल, ये हम पेशेंट्स को एडवाइस करते हैं। When hernia symptoms are severe and chronic acid reflux is involved, जब आपके साथ हर्निया के symptoms बहुत सीवियर हो जाते हैं और आपके साथ जो रिफ्लक्स होता है, एसिड रिफ्लक्स मतलब जो रिगर्जिटेशन होती है वो आपके साथ बहुत ज्यादा हो जाए, तो फिर हम क्या सर्जरी की तरफ जाते हैं और सर्जिकल प्रोसीजर के थ्रू हम हर्निया को क्या करते हैं, वो या रिमूव करते हैं या उसको दोबारा जो उनका जो मतलब दोबारा उनको एब्डोमिनल कैविटी में ले जाते हैं। Surgical procedure used is called Nissen fund fundoplication. हम जो सर्जिकल प्रोसीजर यूज करते हैं इन दी hiatal hernia उसको हम निसन फंडोप्लिकेशन कहते हैं। In fundoplication the gastric fundus upper part of the stomach is wrapped or uh, plicated um, uh, around the inferior part of the esophagus, so preventing herniation of the stomach through the hiatus in the diaphragm and the reflux of the gastric acid. So fundoplication में हम कुछ यू करते हैं कि जो upper part of the stomach जो कि हमारा फंडस है, let suppose उसकी क्या हुई है, अब the stomach is wrapped, उसको हम रैप्ड कर देते हैं या प्लिकेट कर देते हैं around the inferior part of the esophagus, जो एसोफेगस का इंफीरियर पार्ट है उसके साथ, और हम हर्निएशन को क्या करते हैं उसको प्रिवेंट करते हैं ताकि आपके साथ फिर दोबारा से ये पार्ट ऊपर ना जाए। और कॉम्प्लिकेशंस आपके साथ डिस्फीजिया हो सकती है, डिफिकल्टी इन ईटिंग, एसोफेजाइटिस हो सकता है क्योंकि आपके साथ बार बार रिफ्लक्स होगा तो एसिड आपके साथ ऊपर आएंगे और इसके साथ आपके साथ इन्फ्लेमेशन ऑफ the oesophagus हो सकता है। गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज आपके साथ हो सकती है, जो आपके साथ एसिड रिफ्लक्स होता है, जो स्टमक के कंटेंट्स वो आपके साथ ऊपर आते हैं इन ओरल कैविटी या इन एसोफेगस, हम उसको क्या कहते हैं गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स, तो ये आपके साथ इजीली होता है। इन्फेक्शन और ब्लीडिंग आपके साथ हो सकती है, damage of the internal organs, heart, lungs etcetera, जो आपके साथ ये पार्ट है ये स्टर्नम में आ जाता है, चेस्ट कैविटी में आता है, ये जो ये जो हर्निया है तो ये आपके साथ हार्ट और लंग को भी इफेक्ट कर सकते हैं। हार्ट बर्न आपके साथ बहुत ज्यादा कॉमन होता है क्योंकि एसिड की जो सिक्रीशन है वो आपके साथ बढ़ती जाती है, तो इसके लिए हम फिर क्या पीपीआईज और एंटासिड्स यूज करते हैं ताकि आपके साथ हार्ट बर्न कम से कम हो।
अच्छा जी, ये हमारे साथ जो आज का टॉपिक था ये था hiatal hernia, जो कि हमने काफी डिटेल में पढ़ा और इनको हम एक शॉर्ट अगर रिव्यू दे दे तो hiatal hernia is totally related to hiatus herniation of any of any part of the upper part of the stomach through hiatus, हम उसको क्या कहते हैं, hiatal hernia कहते हैं। तो टू टाइप्स थे हमारे साथ, uh, जो कि हम स्लाइडिंग और नॉन स्लाइडिंग या पैराइसोफेजियल hiatal hernia. स्लाइडिंग और नॉन स्लाइडिंग को जैसे कि नाम ही जाहिर करता है कि एक स्लाइड होता है, एक स्लाइड नहीं होता, दोबारा वो आपके साथ बैक उनका जो स्लाइड होता है वो दोबारा नहीं होता, बल्कि ये जो चेस्ट कैविटी में है इनकी जो प्रोट्रूजन है वो परमानेंटली फिक्स्ड हो जाती है और फिर इनके लिए सर्जिकल प्रोसीजर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। 90% ऑफ द केसेस जो होते हैं वो आपके साथ sliding hiatal hernia के आते हैं और 10% के केसेस जो होते हैं वो आपके साथ नॉन sliding hiatal hernia के आते हैं। जो प्रिवेंट आप कुछ यूँ कर सकते हो इस डिजीज को कि आप हेवी जो लिफ्टिंग है उससे अपने आप को बचाएं, बेंडिंग से अपने आप को बचाएं, हार्ड स्नीज या कफ से अपने आप को बचाएं, ऐसा ऐसे प्रोसीजर से अपने आप को बचाएं जिससे एब्डोमेन में आपके साथ प्रेशर बढ़ता जाता हो, वेट पे आपका कंट्रोल हो, ठीक है, ओबेसिटी से अपने आप को बचाएं, कंस्टिपेशन वगैरह को आप इजीली और वक्त के साथ ट्रीट करें, ठीक है। और जब भी आपको कुछ ऐसे symptoms अपीयर हो जाए लाइक हार्ट बर्न, लाइक रिगर्जिटेशन, ठीक है, तो आपने क्या करना है, अपने डॉक्टर के साथ वो आप डॉक्टर के पास आपने अपॉइंटमेंट लेनी चाहिए और आपने जाना चाहिए कि आप जल्द से जल्द क्या करें, डायग्नोस हो जाए और आप काफ़ी कॉम्प्लिकेशन के साथ ना चले जाए। ऐसा ना हो कि लेट सपोज आपके साथ हर्निएशन काफ़ी ज़्यादा हुई है तो आपके हार्ट और आपके लंग्स भी इफेक्ट हो सकते हैं। सो उन कॉम्प्लिकेशन की तरफ आप ना जाएं और आप इजीली क्या ट्रीट हो जाएं। एक दफ़ा फिर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि study online जो कि एक प्लेटफॉर्म है, जो कि एक चैनल है, जो आपको क्या आपकी नॉलेज में, आपके जो नर्सिंग के लिहाज से आपके नॉलेज में क्या करते हैं, इजाफा करती हैं। सो आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और इसको शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो आए और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसमें हम आगे भी बहुत ज़्यादा अपडेट शेयर करते रहेंगे। सो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके जो वीडियोस है वो अपने फ्रेंड्स के साथ क्या करें, शेयर करें। Thank you for listening.